Exam Tour देख रहे हैं। बिहार में फिर से सरकारी नौकरी की भरमार है और आपसे बता दें 1700 के आसपास फिर से वैकेंसी दिया जा रहा है और इस वैकेंसी को कौन-कौन आवेदन कर सकते हैं ये सब कुछ बताएंगे, कितना सैलरी है, क्या है, कैसे परीक्षा प्रो-, प्रोसेस है, सब कुछ बताया जाएगा। सबसे पहले आपसे बता दें कि जो भी विद्यार्थी ग्रेजुएशन पास हैं यानी ग्रेजुएट हैं, वह चाहे कोई भी स्ट्रीम हो, बीए किए हैं या आप बीएससी किए हैं या बीकॉम किए हैं या अन्य और बीबीए वगैरह भी किए हैं, सब कुछ चलेगा। यानी आप यदि बीए ग्रेजुएशन कर चुके हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। क्या क्या चाहिए सब कुछ बताएंगे, कितना सैलरी स्लिप, क्या एज वगैरह सब कुछ बताया जाएगा। तो सबसे पहले देखिएगा, योग्यता में केवल ग्रेजुएशन चाहिए, कुल पद 1700 के आसपास, बीए भी है, बीएससी भी है, बीकॉम भी है, बीबीए भी किए हैं, चाहे बीएससी किए हैं, चाहे बीटेक किए हैं तो भी आप भर सकते हैं। अन्य यूजी कैटेगरी का यदि आपके पास है तो आप भर सकते हैं, एमए वगैरह भी किए हैं तो कोई बात नहीं, इससे ज्यादा है तो आ, पास होना चाहिए। आगे आइएगा, आयु की बात करिएगा तो आयु कुछ पद के लिए 20 होता है, कुछ के लिए 21, कुछ के लिए 22 निर्धारित किया जाता है। लेकिन जनरल आयु की बात करिएगा तो 20 से लेकर 37 वर्ष, ओबीसी के लिए बात करिएगा तो 20 से लेकर 40 वर्ष, ईबीसी के लिए बात कीजिएगा तो 20 से लेकर 40 वर्ष, एससी की बात करिएगा तो 20 से लेकर 42 वर्ष, एसटी की बात करिएगा तो 20 से लेकर 42 वर्ष, महिला यानी जनरल महिला और ओबीसी की महिला का बात करिएगा तो 40 वर्ष, महिला लोगों को 40 वर्ष दिया गया है। ये आपका ये क्राइटेरिया हुआ। अब आते हैं अन्य बात पर, आगे आइए। अब देखिएगा शुल्क का बात करिएगा, आवेदन शुल्क तो 600 रुपया सभी का लगेगा, यानी जनरल जो भी व्यक्ति हैं, और इसमें बाहर के राज्य के भी विद्यार्थी आवेदन कर सकते हैं। कोई अटेम्प्ट नहीं है, एज लिमिट मात्र है, अटेम्प्ट नहीं दिया गया है। अब आइए आगे देखिएगा, एससी एसटी से आप आते हैं तो 150 रुपया, महिला है तो 150 रुपया, ओएच है तो आप 150 रुपया। ये शुल्क में परिवर्तन हो भी सकता है। अन्य राज्य के यदि आप हैं, चाहे महिला है, चाहे पुरुष है, चाहे ईबीसी है, कोई है, यदि आप अन्य राज्य के हैं तो आपको 600 रुपया देना होगा। आगे आइए, कुछ पद ऐसे हैं जिसमें जैसे डीएसपी वगैरह को लेंगे तो उसमें हाइट लिया जाता है, तो यदि आप जनरल में हैं तो हाइट 5 फीट 5 इंच चाहिए, और जो, अ, पुरुष है तो सीना की बात करिएगा, चेस्ट की बात करिएगा तो 32 बिना फुलाए हुए, अ, और उसके बाद एससी एसटी अगर आप हैं तो 5 फीट 3 इंच, और, अ, सीना की बात कीजिएगा तो 31। ये सारा चीज ये अपडेट हुआ। अब आते हैं, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, प्रारंभिक परीक्षा होगा जिसमें आपको 2 घंटे का समय दिया जाएगा, 150 प्रश्न रहेंगे और वह उस ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, लेकिन अब निगेटिव भी है। उसके बाद मुख्य परीक्षा होगा, उसके बाद इंटरव्यू होगा। यानी कि मैं आपसे बता दूं, bpsc की मैं बात कर रहा हूं। अब यहां पे देखिए, पहली बार संयुक्त सिविल सेवा परीक्षा से 1700 पद भरे जाएंगे। यहां पे देखिएगा, अभिषेक कुमार का ये रिपोर्ट है, संजोग से मेरा भी नाम अभिषेक ही हुआ। बिहार लोक सेवा आयोग bpsc के एकीकृत क्योंकि पहले बिहार में क्या होता था, bpsc कई सारी एग्जाम लेती थी, जैसे सीडीपीओ का अलग एग्जाम लिया जाता था, कई एक, लेकिन अब एकीकृत दोनों को कर दिया गया है, सबको मिला दिया गया है, मर्ज कर दिया गया है। यहाँ पे देखिएगा, सत्तरवीं को लेकर संयुक्त सेवा प्रतियोगी परीक्षा के द्वारा 1700 से अधिक पदों के लिए विज्ञापन जारी करेगा। bpsc के इतिहास में संयुक्त सिविल सेवा में यह सबसे बड़ी रिक्ति होगी। यह पहला मौका है जब इसने पदों पर रिक्ति निकाली जा रही है। इसके पहले अधिकतम 800 तक रिक्ति निकाली गई थी। इस बार सबसे अधिक पद यानी 1400 भी आया था, ये 800 दे रहे हैं लेकिन 1400 आया था। इस बार सबसे अधिक पद आरडीओ के लिए तीन सौ तिरानवे है, राजस्व सेवा के लिए दो सौ सतासी है, एसडीएम के लिए 200 है, सीटीओ के लिए एक सौ उनसठ है और डीएसपी के 136 सहित 18 विभागों से रिक्ति प्राप्त हुई है। सिर्फ एक और विभाग से रिक्ति प्राप्त होनी है। इसके बाद 17 या 18 सितंबर को विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा। अभ्यर्थी को कम से कम 21 दिन या अधिकतम एक माह तक आवेदन करने का मौका मिलेगा। आयोग की ओर से जारी कैलेंडर के अनुसार प्रारंभिक परीक्षा की संभावित तारीख 17 नवंबर को घोषित कर दी गई है, यानी नवंबर में आपका एग्जाम होगा। अब देखिएगा, चूंकि सबसे इतिहास में सबसे अधिक आवेदन इसमें होंगे, bpsc सेवनटीन्थ को लेकर 17 से हो सकता है कम से कम 10 लाख आवेदन आएंगे। क्योंकि सबसे बड़ा आकर्षण का केंद्र है, चूंकि इतना बड़ा पद है, अच्छे अच्छे पद है, इसमें एसडीएम का है, डीवाईएसपी का है और कई सारे पद हैं जो पहले नहीं हुआ करते थे इतना अधिक जो इस बार है। रिक्ति के अनुसार कम से कम 10 लाख आवेदन की संभावना है। यह सिविल सेवा की बड़ी परीक्षाओं में से एक होगी। आयोग इस परीक्षा को लेकर विशेष तैयारी करेगी। इसमें देश भर के सिविल सेवा की तैयारी करने वाले छात्र जुटेंगे, खासकर वैसे अभ्यर्थी जिनका यूपीएससी में नहीं हो रहा है। इसकी संख्या भी bpsc में सेवनटीन में अधिक होगी। bpsc से बिहार के एक वर्ष में 2 लाख से अधिक नौकरी दी जा चुकी है। शिक्षक नियुक्ति के तीसरे चरण भी लगभग नब्बे हजार रिक्तियों को भरा जाएगा। इसका रिजल्ट भी सरकार से आरक्षण रोस्टर साफ होने होते ही जारी कर दिया जाएगा। प्रधान शिक्षक और प्रधानाध्यापक का रिजल्ट भी जल्द आएगा। इसके लेकर लेकर मध्य मध्यम से छियालीस हजार नियुक्ति होगी। इसके माध्यम से सॉरी इसके माध्यम से छियालीस हजार यानी प्रधानाध्यापक हो रहा है, ये इनका ब्यौरा है। अब ये ब्यौरा आपका bpsc का है, तो आप देख सकते हैं ये पद है, bpsc के द्वारा इतना पद दिया जा रहा है। और रिजल्ट की बात है, जो बीएसएससी सॉरी bpsc TRE का बात है, तो रोस्टर आएगा, उसके बाद रिजल्ट यहाँ पे दिया गया है, रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। प्रधानाध्यापक का जो है वो भी नियुक्ति सब कुछ हो जाएगा, यानी bpsc ही ये सब एग्जाम करा रही है। तो ऐसे उम्मीदवार जिनके पास योग्यता है, जो bpsc की तैयारी करते हैं या जो यूपीएससी की तैयारी करते हैं, जो इसमें आवेदन देना चाहते हैं, वो दे सकते हैं। यदि आप Exam Tour पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लोगों में शेयर करें। इसके बाद एक एक बिंदु पर तोड़ तोड़ कर मैं बहुत अच्छा सा वीडियो लेकर आऊंगा, जिसको आप जरूर देखेंगे। जो bpsc का अभ्यर्थी नए हैं, बहुत सारे लोग इस बार देंगे आप, उनके लिए थोड़ा सा अलग से जानकारी दिया जाएगा ताकि वो अच्छा से समझ सके। जय हिंद।